Kichcha Sudeep की vikrant rona Box office पर तब से कहर बरपा रही थी। फिल्म ने जब अपने थिएटर्स में 11 दिन पूरे किए थे और इस दरमियान कई फिल्में रिलीज हुई थी, लेकिन vikrant rona का जलवा बरकरार था। सुदीप स्टारर के लिए दूसरा वीक भी शानदार रहा था। anup bhandari द्वारा निर्देशित फिल्म को दर्शकों के अलावा क्रिटिक्स ने भी सराहा। इसकी टीम की तारीफों के पुल और ट्रिपल आर फेम निर्देशक एस एस राजामौली भी कर चुके हैं, जिन्होंने कहा था कि ऐसी मूवी बनाने के लिए गट्स चाहिए होते हैं। ट्रेड रिपोर्ट्स के मुताबिक रविवार 8 अगस्त तक ये 3.5 करोड़ रुपए से अधिक की कमाई करने में कामयाब रही। फिल्म Box office पर मेकर्स की उम्मीदों पर खरी साबित हुई और अपने जलवे को जारी रखा हुआ। ये फिल्म 28 जुलाई 2022 को कन्नड़ के अलावा हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम में रिलीज हुई है। अभिनेता सलमान खान ने vikrant rona का हिंदी वर्जन पेश किया, जिसने अब तक 10 करोड़ से ज्यादा का बिजनेस कर लिया था। vikrant rona दुनिया भर में अच्छा प्रदर्शन करने के साथ साथ डबिंग वर्जन में भी अच्छा कारोबार था। बताया जा रहा है कि कई फिल्मों के सिनेमाघरों में उतारे जाने के बावजूद भी दर्शक kichcha sudeep की फिल्म को देखना पसंद करते हैं। हिंदी बेल्ट के दर्शक भी इसे खूब सराह रहे हैं। ये एक बहुभाषी एक्शन एडवेंचर है जो 55 देशों में 14 भाषाओं में थ्री डी रिलीज हुई है। इस फिल्म को 95 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है और अपना बजट निकाल कर ये सुपरहिट साबित हो चुकी है। vikrant rona ने रणबीर कपूर, संजय स्टारर शमशेरा और अर्जुन कपूर, जॉन अब्राहम, तारा सुतारिया और दिशा पटानी की एक विलन रिटर्न्स जैसी फिल्मों से कड़ी टक्कर देते हुए ब्लॉकबस्टर बनकर उभरी है। इसमें kichcha sudeep के अलावा jacqueline fernandez, निरूप भंडारी और नीता अशोक महत्वपूर्ण भूमिकाओं में हैं। वैसे जानकारी के लिए आपको बता दें, सुदीप और राजामौली पहले एक साथ काम कर चुके हैं। बाहुबली फिल्म निर्देशक की 2012 की फिल्म ईगा में kichcha sudeep ने नेगेटिव रोल निभाया था। वहीं 2015 की blockbuster film Baahubali the beginning में भी वे एक छोटी सी रोल में नजर आए। अब जब वे vikrant rona के लिए सराहे जा रहे हैं और राजामौली ने भी उनकी प्रशंसा की है, तो लोगों को लग रहा है कि भविष्य में ये दोनों किसी प्रोजेक्ट में साथ काम करें। फिल्म vikrant rona उस जमाने की काल्पनिक कहानी है जब देश में इतनी तरक्की नहीं हुई थी। जंगलों की बस्तियों के आसपास आदिवासियों का डेरा था। मोबाइल और टेलीविजन से दूर बच्चे समूह में बैठकर एक दूसरे को फंतासी कहानियां सुनाते थे और इंद्रजाल कॉमिक्स की फैंटम सीरीज की किताबें बच्चे चाव से पढ़ते थे। फिल्म vikrant rona का नाम भी पहले फैंटम ही था। फैंटम के बारे में किंवदंती ये है कि ये किरदार पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है, एक मरता है तो उसकी अगली पीढ़ी उसकी जगह ले लेती है। इस लिहाज से देखें तो हिंदी सिनेमा का चुलबुल पांडे भी vikrant rona का वंशज लगता है। कहानी एक पुलिस इंस्पेक्टर की है जो अपनी लापता बीवी और बच्चे की तलाश में घने जंगलों में बसे एक गांव में आता है और वहां लगातार हो रही बच्चों के अपहरण और हत्याओं की गुत्थी सुलझाता है। फंतासी लोक में रची गई इस मर्डर मिस्ट्री में और भी तमाम किरदार हैं और हत्यारों का शक एक से दूसरे पर घूमता रहता है। फिल्म vikrant rona अपनी पटकथा से तो मात खाती ही है। फिल्म के हीरो सुदीप का अभिनय भी इसमें खास मदद नहीं करता। वो चुलबुल पांडे की तरह ही पूरी फिल्म में बात करते हैं।
बुजुर्गों के सामने सिगार पीना, बदतमीजी से पेश आना और अपने पूरे आभा मंडल को एक देसी दारू के ठेके पर नाचने वाले के साथ ठुमके लगाकर तार तार कर देना vikrant rona के किरदार की कमजोरियां हैं। फिल्म का आधार जाति संघर्ष है। सवर्णों और दलितों के बीच के छुआछूत को लेकर उपजे इस संघर्ष के नतीजे में ही फिल्म का असली रहस्य छुपा है। कहानी 28 साल की यात्रा तय करती है और जिसे एक बिंदु पर इस कहानी के खलनायक का बदला छुपा है, उसका संबंध हीरो की बच्ची के साथ स्थापित करने में नाकाम रहती है। इस बच्ची को लेकर भी फिल्म के क्लाइमेक्स में जो खुलासा होता है वो दर्शकों के फिल्म की कहानी में समय निवेश का रिटर्न जीरो कर देता है।